Hello guys, welcome back to literature information. आज के लेक्चर में हम लोगों ने डिस्कशन करनी है imperialism के ऊपर कि imperialism इन सिंपल वर्ड्स होता क्या है। A state policy, practice और advocacy of extending power and dominion, ये imperialism की सिंपल डेफिनेशन है। ये आप लोगों ने हर जगह पढ़ी होगी, लेकिन सिंपल वर्ड्स में imperialism होता क्या है? तो imperialism का सिंपल मीनिंग है कि आपको ताकत चाहिए, आपको कंट्रोल चाहिए। You want to rule, you want to become the centre of universe, कि पूरी दुनिया आपके इर्द गिर्द घूमे। आप इसमें फ़िरौन की एग्जांपल ले सकते हैं। बचपन से हम जो कार्टून्स देखते आ रहे हैं उन सब के विलन्स imperialism की एक और एग्जांपल है कि वो भी किसी ना किसी तरह हर चीज़ को अपनी पोजेशन में लाना चाहते हैं। Imperialism ज़रूरी नहीं है कि बड़े स्केल पर हो, imperialism एक सिंगल स्लेव से भी स्टार्ट हो सकता है। फॉर एग्जांपल मैं आप लोगों को एग्जांपल इसके अंदर दूंगी अफ्रीकन्स की, एशियन पीपल की। जैसे imperialism स्टार्ट कैसे हुआ था, अगर हम लोग इसकी हिस्ट्री के ऊपर जाएं तो उसके ऊपर अगर हम लोग देखें तो इसकी एग्जांपल ऐसे है कि यूरोपियन पीपल फॉर एग्जांपल अंग्रेज़ लोग, वो लोग आए विज़िट करने के लिए आए। विज़िट करने के लिए जाते हैं ना हम लोग दूसरे ममालिक के अंदर कि यहाँ की ये चीज़ मशहूर है, वो चीज़ देखा है, ये चीज़ मशहूर है, वो चीज़ देखा है। तो इसी तरह यूरोपियन पीपल आए, फॉर एग्जांपल अफ्रीका के अंदर आए या एशियन कंट्रीज़ के अंदर जितनी भी हैं उनमें आए, घूमने फिरने के लिए आए, विज़िट करने के लिए आए। उन्होंने आकर चेक किया कि यहाँ के लोग जो हैं उनके पास पावर नहीं है। उनके पास पावर कौन सी नहीं है? पावर अब दो किस्म की हो सकती है। एक तो आपके पास नॉलेज की पावर हो सकती है। नॉलेज, अगर आपके पास नॉलेज है तो आप एक पावरफुल इंसान हैं, ठीक है। उसके बाद दूसरी पावर आपके पास वेल्थ की हो सकती है कि आपके पास पैसे हैं तो आपके पास पावर है, ठीक है। तो ये पावर को आपने दो तरह से लेना है। तो अब उन्होंने आकर देखा कि यहाँ के लोगों के पास पावर नहीं है, ना वेल्थ की पावर है और ना ही नॉलेज की पावर है। तो उन्होंने ये दोनों चीज़ें लेकर आए अपने साथ, उन्होंने उस पावर को यूज़ किया और आके उन्होंने अपना रूल करना शुरू कर दिया। अब उन्होंने रूल कैसे करना शुरू कर दिया, उसके लिए उन्होंने कई तरीके अपनाए। इसके ऊपर imperialism के ऊपर मैंने डिटेल में वैसे एक लेक्चर बनाया हुआ है, उसके अंदर सारी डिटेल बताई हुई है, लेकिन यहाँ पर हम सिंपल वर्ड्स के अंदर imperialism को जानने की कोशिश कर रहे हैं। तो उन्होंने क्या किया कि उन्होंने आके हम लोगों के लिटरेचर को स्टडी किया। हम लोगों को जानने के लिए उन लोगों ने हमारी लिटरेचर को जाना कि हम लोगों के लिटरेचर से पता चले कि हम लोगों का कल्चर क्या है, ट्रेडिशंस क्या है और हम लोग हैं क्या। उन्होंने हम लोगों को जानने के लिए हमारा लिटरेचर स्टडी किया और स्टडी करने के बाद उन्होंने हम लोगों के वीक पॉइंट्स चेक किए। फिर कुछ टाइम वो हम लोगों के पास रुके, हम लोगों को जाना समझा और सब कुछ जाकर फिर उन्होंने वापस अपने लिटरेचर के अंदर ऐड किया और वहाँ पर उन्होंने एक फ़ॉल्स इमेज क्रिएट किया हम लोगों का कि हम लोग अनसिविलाइज्ड हैं, हम लोग इन्फीरियर हैं, और जो उन लोगों ने थॉट सेट की, एक डिस्कोर्स सेट कर दिया, ठीक है। और वो, वो डिस्कोर्स और वो थॉट ऐसी सेट हुई कि आज तक हम लोग सब अपने आप को इन्फीरियर समझते हैं। हम लोगों को इंग्लिश सीखने का क्यों शौक़ है? क्योंकि उन लोगों ने एक थॉट सेट की कि इंग्लिश जो है ये सुपीरियर लैंग्वेज है, अगर आप लोग इंग्लिश बोलेंगे तो आप सुपीरियर बन जाएंगे। तो इसी तरह उन लोगों ने एक थॉट सेट की सिंपल, ठीक है। तो imperialism की ये एक एग्जांपल है। एवरीथिंग स्टार्ट्स फ्रॉम ज़ीरो। एक सिंगल स्लेव से, एक सिंगल बंदा आया था और उसने आके सब कुछ ये किया। वो तो विज़िट करने के लिए आया था, लेकिन उसने क्या किया फिर आगे से इस तरीके से imperialism को बढ़ाना शुरू कर दिया। Imperialism को अगर हम ज़ीरो से स्टार्ट करें तो ये सिंगल स्केल से एक कॉलोनी, कॉलोनीज से सिटीज़ और सिटीज़ से नेशनल इंटरनेशनल स्केल तक एक्सीड कर सकता है। ऑब्वियसली इस स्केल तक पावर हासिल करने के लिए आपको अनलिमिटेड ऑब्स्ट्रक्शंस का सामना करना पड़ेगा, but once you succeed the world is yours. This is the optimistic definition of imperialism. जो मोस्ट डायरेक्टली अप्रोच्ड मेथड है ना फॉर प्रमोटिंग imperialism, वो है यूज़ ऑफ पावर, कि उसको स्प्रेड कैसे करना है, उसको प्रमोट कैसे करना है, अपने एक्शंस में कैसे लेकर आना है और उसे अपने लिए यूज़ कैसे करना है। तो यहाँ पर आपको यूज़ ऑफ पावर बताती हूँ कि कैसे उन्होंने अपनी दो मैंने पावर बताई थी आपको, नॉलेज की पावर और वेल्थ की पावर, उन्होंने कैसे यूज़ की। अब ये कैसे अचीव हो सकती है? It can be achieve through direct territorial acquisition और by gaining political and economic control over other areas. Territorial acquisition का क्या मतलब है कि आपको एक गिवन पीस ऑफ लैंड दिया और उसके ऊपर आपने पॉलिटिकल या इकोनॉमिक कंट्रोल अपना बढ़ाना है ओवर अदर एरियाज। अब मैंने जैसे आपको बताया कि एक बंदा आया था, विज़िट करने के लिए आया था वो, और उसने आके हम लोगों के लिटरेचर को स्टडी किया और फिर इस तरीके से उसने सबको जाके बताया, अपना लिटरेचर प्रोड्यूस किया और वहाँ पर हम लोगों का फॉल्स इमेज क्रिएट किया, जिस तरह अफ्रीकन्स के बारे में आज भी मशहूर। तो अब क्या था कि उन लोगों ने क्या किया, फिर वो दोबारा आए, उन्होंने कहा यहाँ के लोगों के पास ना नॉलेज है ना ही इनके पास वेल्थ है, लेकिन इनकी कंट्री के अंदर ऐसे ऐसी चीज़ें हैं, जिस तरीके से अफ्रीका की आइवरी मशहूर थी, हाथी दांत, तो उन लोगों ने कहा वहाँ जाके हम लोग उस ख़जाने को निकाल लेते हैं क्योंकि इनके पास तो पावर ही नहीं है, तो उस पावर को यूज़ करके जो हमारे पास है हम उससे फ़ायदा उठाते हैं। तो उन लोगों ने क्या किया, इस तरह करके एक बंदा आया, फिर दो बंदे आए, फिर तीन बंदे आए, इन लोगों ने अपनी पावर यूज़ की और उससे फिर इन लोगों ने एक्सपेंड किया। और यहाँ आप लोग देख सकते हैं किस तरीके से उन्होंने एक्सपेंड किया। तो बेसिकली पावर का इस्तेमाल करके imperialism को प्रमोट किया जाता है।
ऑब्वियसली इसके लिए आपको imperialism के बेसिक स्टैंडर्ड्स को अचीव करना पड़ेगा, तभी आप big standards for example national international level पर कंट्रोल हासिल कर सकते हैं। इसके अंदर अगर मैं आप लोगों को एग्जांपल दूं तो सबसे कॉमन एग्जांपल हमारे पास मार्शल लॉ की आ रही है, जिसमें कंट्री की डेमोक्रेसी को ख़त्म कर दिया जाता है और तमाम तर कंट्रोल्स हाई रैंक पर्सन के आदमी को दे दिए जाते हैं। इसके पास पूरी नेशन के इख्तियारात होते हैं, वो चाहे तो वहाँ पर इकोनॉमिकल रिफॉर्म को इंट्रोड्यूस करवाए, चाहे तो कंट्री के तमाम रिसोर्सेज को अपने पर्सनल यूज़ के लिए इस्तेमाल करे, उसे कोई रोकने टोकने वाला नहीं होगा। ये होती है actual imperialism. You have the control of anything you want, the world is in the palms of your hands. अगर हम लोग इसकी हिस्ट्री देखें, क्योंकि ये तो हिस्ट्री से चलता आ रहा है, तो इसका स्टार्ट कहाँ से हुआ, तो यहाँ पर हम मैंने ऐड किया है sixth fourth century B C E, जब एसेरियन एम्पायर आया था और इसको रिप्लेस कर दिया था पर्शियन एम्पायर ने। उसके बाद पोस्ट रोमन ईरा, इसके अंदर क्या हुआ था, रोमन एम्पायर जो था वो एक्सटेंड होकर ब्रिटेन टू इजिप्ट चला गया था और उस दौर में क्या हुआ था, imperialism बिकेम डिवाइस। अब imperialism बिकेम डिवाइस कैसे हुआ कि imperialism का जो ज़ोर था ना वो कम होने लग गया, उसके अंदर लोगों के अंदर इंडिपेंडेंसी आने लग गई और लोगों में थोड़ी सी नॉलेज आने लग गई, ठीक है। तो उस वक्त imperialism का कंट्रोल थोड़ा ख़त्म होता दिखा। अब नाइनटीन्थ सेंचुरी के अंदर क्या हुआ, american imperialism इंट्रोड्यूस हुआ, जिसके अंदर ओपियम वार्स जो है ये एक मेन इवेंट था। ओपियम वार हुई थी चाइना के अंदर। चाइना के ट्रेड के अंदर आपको पता है ओपियम क्या होता है, एक एडिक्टिव ड्रग है जो चाइना के अंदर बहुत पाया जाता है। तो चाइना के अंदर ट्रेड के सिलसिले में ओपियम ट्रेड की वजह से वहाँ पर ओपियम वार स्टार्ट हुआ था, ठीक है। ये नाइनटीन सेंचुरी का american imperialism है। उसके बाद ट्वेंटियथ सेंचुरी के अंदर क्या हुआ, वर्ल्ड वार्स हुई, ठीक है, imperialism के ऊपर। Imperialism यहाँ तक एक्सटेंड कर गया। फिर वहाँ तब क्या हुआ कि मैनी कॉलोनीज गेंड इंडिपेंडेंस। इसके बाद वर्ल्ड वार्स के बाद बहुत सी कॉलोनीज़ ने इंडिपेंडेंस हासिल कर ली, ठीक है। अब ये तो हम लोगों की imperialism चलती आ रही है, लेकिन आज भी अगर हम लोग देखें तो आज भी लोग इम्पीरियलाइज्ड हैं। बेशक वो लोग यहाँ पर नहीं हैं, उन लोगों ने हम लोगों पर रूल तो किया था ना, हम लोग स्लेव थे, उन लोगों ने हम लोगों को साइकोलॉजिकली अपना स्लेव बनाया हुआ है आज भी। तो ये आगे से फिर imperialism की टाइप्स निकल आती हैं कि कैसे आज भी हम लोग उनके कंट्रोल के अंदर हैं। तो imperialism की बेसिकली डेफिनेशन सिंपल सी ये थी कि you want to rule, आपको ताकत चाहिए, आपको कंट्रोल करना है।
ठीक है, आपको जिस तरीके से कहते हैं ना राजा महाराजा, वो बनना है। अब इनके अंदर अगर मैं आप लोगों को एग्जांपल दिखाऊं imperialism की, जो हम लोगों के ग्रेट लोग गुज़रे हैं जिनको इसी तरह शौक़ था कि हम लोग रूल करें और हम लोग पावर हासिल करें, तो उनमें सबसे पहले हम लोगों के पास आ रहे हैं अलेक्जेंडर द ग्रेट। ये एक ग्रेट वॉरियर थे और इन्होंने आधी दुनिया अपनी इसी वजह से, कंट्रोल हासिल करने की वजह से उन्होंने फ़तह कर ली थी आधी दुनिया। अगर ये ज़िंदा होते तो इन्होंने पूरी दुनिया फ़तह कर लेनी थी। ये भी थे तो इंसान ही, मर गए, तो आधी दुनिया इन्होंने फ़तह कर ली थी इसी वजह से। तो ये थी हम लोगों की imperialism की डेफिनेशन। होप सो आप लोगों को क्लियर हुआ होगा कि imperialism एक्चुअली में होता क्या है और imperialism के हिस्ट्री क्या थी, और यूज़ ऑफ पावर भी आप लोगों को कुछ क्लियर हुआ होगा कि कैसे imperialism आया और यूज़ ऑफ पावर कैसे लोगों ने की और कैसे वो पावर कौन-कौन सी थी और कैसे उस पावर के ज़रिए लोगों ने आज तरक्की कर ली, प्रोग्रेस कर ली। ठीक है, तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर के अंदर। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अल्लाह हाफिज़।